आज के कार्यक्रम में विशेश रूस्प से उपस्थित अधर्णिय श्री ब्रिजमोन भारत्वाज जी माननीय प्रांतसंग चालक जी तता सभी सिवा के किसीन किसी कार्य में लगे कार्यकर्था बंदू भगीनी माता वास्तों में तो यहां बोलने का काम ज्यादा है नहीं आप सब लोग काम करने वाले लोग हो और आप जो काम कर रहे हो वही यहां पर आपने उसका थोड़ा बहुत वरणन किया दो मिनिट में उसी से सब बाते स्पष्ट हो जाती है और अधिक बताने का कुछ बश्ता नहीं अपना घर जो चलता है उसका एक अनुभह जिनके पास है वो उसके चलाने वाले जो है उन्हें अपने अनुभह से कुछ बाते बताई वो सेवा का एक पूरा दर्शन है भारत का जो सेवा दर्शन है वो उन्हें बताया हमारे यहां जो सेवा की जाती है उसके पीछे मन कैसा रहता है उन्होंने जहां समाप्त किया वहीं से मैं शुरू करता हूं कि आप सब लोगों को एक बार कभी भी समय निकाल कर किसी न किसी अपने घर को भेट देनी चाहिए और देखना चाहिए कैसा होता है मैं गया था मैंने देखा उन्हें का मांगते कुछ नहीं रोज भगवान को एक फलत पर लिख देते हैं कि भगवान इतनी इतनी जुरूरत है बस वह तंगा रहता है कोई आता होगा देखता होगा पढ़ता होगा नहीं भी पढ़ता होगा लेकिन कहें तो आश्चरे है कहें तो आश्चरे करने की बात नहीं यह भगवान का कारिया है ऐसी भावना से जब लगते हैं तो भगवाने ही साक्षा उसकी व्योस्ता करते हैं और यह अब उन्होंने बताया लेकिन यह शब्द नहीं है यह रोज ऐसा होता है जो वहाँ सेवा लेने के लिए आते हैं तो वो सेवा लेने के लिए आते हैं ऐसा नहीं है उनको सब को कहा जाता है प्रभू क्योंकि जिनकी हम सेवा करते हैं हम उन पर उपकार नहीं कर रहे हैं हमको सेवा का अवसर देकर वो हम पर उपकार कर रहे हैं उनकी सेवा करके हमारे पाप धुल जा रहे हैं और ये सेवा करनी है तो उसके पीछे अपना पन है और अपनापनी भगवान का रूप है सारे अध्यात्म को अगर एक शब्द में बताना है तो प्रेम ऐसा ही बताते हैं उसके चलते हम प्रेरित होते मैं एक बहुत बड़े विक्ति को मिलने गया अर्बोपती है सारी दुनिया में नाम है हुआ है का पैली बार मिलने गया तो उन्होंने अनूमान लगाया संवालम मिलने के लिए आंर था हों लाइन ही हिंदू जिनको कहते है आज दुनिया में वैसे वो नहीं तो नोब यह क्यों मेरे पासे आरहा है तो नहीं एक अनूमान, लगाया कि इनके बहुत सारे सिवा कारे होगर रहते हैं तो पैसा चाहिए होगा ठीक है उनका को इसको विरोध नहीं है वो बहुत सिवा वो स्वयम करते हैं कि इसलिए आने दो आए वारी बात चली सववा घंटा बात चली वो रा देख रहेते हैं अब ज्व मांगेगा अब मांगेगा कि लो कि इंडें भाती नहीं कि मुझे और रहा है मांगे का पहली बार मिल रह तो तो उन्हों ने मुझे कि ओपनिंग देने के लिए कि यह कहा कि आपकी इत्ने सारी सेवा कारे चलते हैं तो उसके फंडिग कि आप क्या व्योस्ता करते हैं तो मैंने का भी हमारा कारी करता को कहीं अभाव दिखा दुख दिखा तो वह दोड़्ड पड़ता है उसमें जितनी ताकद है उतना करने लगता है अपना समाज ऐसा है कि प्रामानिक्ता से निश्वार्थबुद्धी से कोई कोच अच्छा काम करता है तो उसको किसी बात की कमी नहीं रहने देता तो इसलिए उसका हम विचार नहीं करते हैं वो अपने आप हो जाता आपको कुछ मांगना नहीं है तो मैंने उनको कहा कि दिखिए वो समय ऐसा था अपने समाज में एक निराशा व्याप्त थी आप एक अच्छे विक्ति इसलिए प्रसिद्ध हो बच्छेवा वगरे भी करते हो आप समाज में आपके परती एक आस्थाय विश्वास है तो साथ-साथ ये भी कहते जाओ कि अपने देश में बहुत बुरा हो रहा है, बहुत बुरा हो रहा है, सब डूब जाएगा, अभी ये सुधरने वाला है, ऐसी जो भावना है वो गलत भावना है क्योंकि जितना बुरा हो रहा है, उससे 40 गुना जादा अच्छा हो रहा है, मै सारे देश में घुमता हूं मैं देखता हूं आप भी अनुभव करती होंगे क्योंकि आप जाते हैं समाज में सिवा करने ये बात आप लोगों को बताओ कि समाज का होसला रहना चाहिए समाज का होसला तूट गया तो कोई कुछ नहीं कर सकता समाज अगर खड़ा है तो फिर भगवान सायग होते भगवान का भी ऐसा है ना जब तक और पांडव अपने शस्त्र उपर से निकाल कर लड़ने के लिए खड़े नहीं हुए तब तक भगवान ने कुछ नहीं किया भगवान की ताकत तो है ना थोड़ी अपनी भृकुटिकों तेड़ा कर दे तो सारी दुष्ट भस्म हो जाए दुनिया की लेकिन भगवान ऐसा करते नहीं कोई काड़े हो गए और लड़ना उनको इपड़ा भगवाने के वाल रच चलाया है इसलिए कि समाज कुछंक करना यह महत्वकी बात रहतरे sow कि पूरे समाज को खड़ा करना तो जिसको खड़ा करना उसको मैं और मेरा भूलना पड़ेगा और मैं और मेरा भूलने का प्रयास करते तो जितना वो कम होता है उतना भगवान आता है हएं जहां माई है वहां वह नहीं बarms ना ईृए हई otur तो में जाता है तंब हम आता है हम ही अपना पने और अपना पन ही अध्यात्म है अपना पनी भगवान है, विश्वरूप भगवान है, नर्मे नारायन है, जनमे जनार्दन को देखना, ये अध्यात्मिक साधना का एक भाग है, अपने अंदर भगवान की अनुभूती करना, इससे पूरी नहीं होती वो साधना, ये होने के बाद भी थोड़ा बाकी रहता ह है, वो बाकी क्या रहता है, कि जो अपने आप में आप देख रहे हो, वो सब में देखो, और आपने अगर पहले सब में देख लिया, तो आपको अपने आप में देखने के लिए अलग से कुछ नहीं करना पड़ता है, वो अपने आप मोता है, इसलिए संत तुकाराम में जेका रंजले गांजले त्यासी मने जुगा पुले तोची साधु उड़कावा देवतिती ची धानावा जो वंची थे अभावग रस्त है पीडित है उनको जो अपना कहता है वही साधु है भगवान का वास उसी में तो सिवा की प्रेणा हमारी क्या है मैंने किया यह नहीं है अपनों के लिए किया यह है वो अपनापन समाज को जोड़ता है धर्म का वही आधार है कर्म कांड यह धर्म का आधार नहीं वो देशकाल परिस्थिति उनुसार वो चलते रहता है लेकिन असली धर्म का आधार वही है सबको सुख्य होना है सबको साथ उन्नती में चलना है मुझे शरीर का भी सुख चाहिए, मन का भी सुख चाहिए, बुद्धी का भी सुख चाहिए, तीनों एक साथ चाहिए, एक के लिए दूसरा कम करूँ तो सुख नहीं मिलेगा, तो बिना आत्मा के वो हो नहीं सकता, मनुष्य भी सुख्य होना चाहिए समुह भी सुख्य होना चाहिए और परियावरन भी ठीक रहना चाहिए तीनों एक साथ करने हैं तो परमत्मा के भी नहीं सकता मेरी सारी इच्छा पूरी हो इच्छा पूरी करने के सारे साधन मेरे हाथ में हो और ये सब करके मुझे अंत में मुक्ति भी मिले ये बिना धर्म के हो नहीं सकता क्योंकि इसमें जो अपने पन का धागा है वही परमात्मा है वही आत्मा है वही धर्मा है धर्म सबको जोड़ता है सबको उन्नत करता है तो ये अपने पन के धर्म को निभाना मैं और मेरा छोड़ के अपनों के लिए काम करना ये समाज में जितना होगा उतना समाज बनेगा और समाज बनेगा तो देश बनेगा तो पूष्टाओ आपने उल्ले किया खली में एक जग बैठा था तो नहीं पिढ़ी एकदम जवान अभी ग्रेजोट होने को है फानल कोई डॉक्टर बन रहा है कोई इंजिनर बन रहा है तो जाने वाले थे वी देश में पढ़ने के लिए जैसे आज फैसन है जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए हमको बड़ा ऐसा लगता है अपना देश छोड़के जाना मेरोला ज्ञान प्राप्त करना है आप जाओ दुनिया में कहीं भी जाओ चंद्रमा मंगल पर जाना प कहने से थोड़ा उन्होंने कहा कि लेकिन यहां पर फैसिलिटीज नहीं है इसलिए तो आना है जाए फैसिलिटीज है वहां आपका क्या काम है यहां डाक्टर नहीं है इसलिए डाक्टर चाहिए उन्हें कहा लेकिन वो फिर मैंने बड़ा नहीं पहले आप एकते करो आपको जो करना है करो, आप जो भी सोचोगे, आना है, नहीं, आना है, जाना है, जाना है, जाना है, आप जो कहोगे, वो आपके लिए ठीक है, मेरा कोई ये कहना नहीं कि ये सही बात है करो, आप जो सोचोगे, वो सही है मेरे लिए, लेकिन आप पहले ये तै कर लो, कि आप अगर ड कर दॉक्टर बन के लोगों की जान बचानी है तो वो भारत में आएगा यहां आव सकता है। बीस किलो मेटर पर डॉक्टर मिलता है। इसलिए डाइरिया का पेशंट बच्चा दवाखान में जाते जाते हैं मर जाता है। इजासी है। इस Coll Cindy देनी करना है आना है कि आजाना है यह आपको यह करना कि आपको जीवन में करना क्या का मधना है की बचना है हमारी आगई को दॉसेवर्जयां के कमाने वालों की ठिस्था नहीं है भार है पोड रकृमृट और इनके ऐसे चरित्र बंटे utilized हैं क्या लेकिन हमारे यहां तो बाठने वालों की चरित्र है कमाया बहुत लेकिन राणा प्रताप को दे दिया आज़ादी की लड़े के लिए तो भामाशा का चरित्र है बाकी कमाने वाले ठीक है नाम आते हैं जाते लोग भूल जाते हैं कि सिमासन पर बैठे बैठे बैठने का मोका था लेकिन पिता जी के वचन के लिए जंगल में चले गए चौदरा नहीं चाहिए उड़ाज हम उनका चरित्र लिखते हैं यह भारत है उस भारत को भारत बनाकर खड़ा करने के लिए इस प्रकार की सेवा आजावश्यक है वह भारत का सेवा दर्शन है और यह सुयश क्यों निकला है संगने सुयश समाज उपयोगी यू शक्ति उसका अंगरी जी का पहला आक्षर लेकर बनाई है दिवनागरी का अक्षर लेकिन नहीं बनाया है, समा जो का एस, उपयोगी का यू, वाई एस, ऐसा हो किया है, खर जो भी है, लेकिन संगने क्यों किया, तो अनुमान लगाएंगे लोग बाहर से, जैसा चलने हैं दुनिया का, कि संगने इसलिए किया, कि इनका संपर का बढ़ना चाहिए, और नहीं नहीं लोग जुडने चाहिए, अब यह हम कर रहे हैं तो यह होगा, जुरूर, यह स्वाभा भी खोना है, लेकिन यह उद्देश संख्या चाहिए, नंबर चाहिए, लोक प्रियता चाहिए, नहीं है, हमारा एक विचार है, हमारा एक तरीका है, उस विचार को तरीके को लोग कर, हम चलते हैं, हमको पूरे समाज को ऐसा बनाना है, लेकिन बनाने के लिए लोगों को जमा करो, जमा करो, ऐसा हमारे यह नही है इसलिए स्वयज बनाने का संग बढाना संग में परिणाम जरूर होगा लेकिन उद्देश वो नहीं है आपने काम को प्लेटफॉर्म मिल गया यह अच्छी बात है ऐसी बातों को प्लेटफॉर्म मिलना ही चाहिए परणतु आपको प्लेटफॉर्म देने के लिए भी यह क यह क्यों बनाया क्योंकि परम्वभो संपन्न विश्व गुरु भारत बनाने का यही रास्ता है किसी संगठन पर निर्भरोकर किसी सरकार पार्टी व्यक्ति इन पर निर्भरोकर समाज यह देश बनते नहीं है देश बनने के लिए यह सब होना आवश्चक रहता है संगठन होना आवश्चक रहता है नेता होना आवश्चक रहता है कोई कोई विचारधारा नीती लेकर चलने वाले लोग समूँ होना आवश्चक रहता है वो इन सबका मालीक इनको बनाने वाला होता है समाज और समाज याने समाज का प्रत्यक्विक्ति समाज के सुशिक्षित लोग भी, समाज के अशिक्षित लोग भी समाज के धनवान भी, समाज के गरीब भी ये सब एक शरीर के अंग है कोई अच्छा सोचे और बाकी सब लोग खुराब सोचे तो खाम नहीं बंता हूं अच्छा सोचने का वातावरं सर्वत्र आना पड़ता है। अच्छा करने के लिए सबको प्रयास करना पड़ता है। समाज जब इस प्रकार एक वातावरण में एक मन लेकर, एक संकल पर लेकर खड़ा होता है, वास्तों में उसी को समाज कहते, समाज याने संयोग से इकठा हुए लोग नहीं है, अन्या-न्यकारणों से किसी-किसी भूमी में कुछ-कुछ लोग जाकर बसे, अब इकठा है तो स इसा नहीं है, ऐसा होता तो गाडी के डिबे में भी लोग के घठा आते हैं, औरवाज़ में भी रोज हिखा आते है। उसको भारत का बहारत ही समाज, भारत का हिन्दू संवाज है, यानि क्या है? उसके सामने एक उद्धिष्य है, हम जाने न जाने, आज रगूल गाए हो होंगे तो भी जब हमको याद आएगा तो वही युद्देश्य याद आएगा वो क्या है एतदेश प्रसुतत से सकाशा दग्र जन्मनात स्वम स्वम चरित्रम शिक्षेरन पृथिव्याम सर्वमानों सारे दुनिया के लोग यहां आकर हमको देखकर जीवन कैसे जीना इसकी शिक्षा लेकर जाए ऐसा देश खड़ा करना ऐसा समाज यह जिसके मन में है वो भारत के समाज का घटा जाए और इसलिए देखो कि थोड़ा याद आ जाए थोड़ा समर्थ हो जाए थोड़ा विचार करें तो अपना वेक्ति भारत का वेक्ति हमेशा क्या बोलता है मैं देश की बात कर रहा हूं लेकिन पहले भारत का वेक्ति देश की बात नहीं बोलता वो बोलता है विश्व में शान्ति होना चाहिए सत्य होना चाहिए अयोंसा होना चाहिए यह जात पात पंथ संप्रदा पूजापाती के भेद गलत है, तो मैं तुम पहले भारत को खाड़ा करने की बात करो ना, वो भी है, लेकिन पहली ये बोलता है, पुरे विश्व की चिंता करने वाला, पुरे वसुधा को अपना कुटम ममानने वाला, हम सोचे न सोचे, याद करे न करे, चाहे न चाहे, हमारा मन ये बना है, हजारों वर्शों की परम पराने हमको ऐसा ही बनाया है, वो हमारे डिएने में आ गया है, और इसलिए ऐसा समाज खड़ा होता है तब ये सारी बाकी बाते काम करती है नहीं तो उनका किया हुआ भी बेकार जाता है कितना कितना त्याग बलिदान करके हमको ये स्वतंत्रता मिली कि और केवल 1857 के बाद 1947 का काल देखे तो कितने महापुरूष कितने चरित्रों एक से एक आदर्ष्र सब जाती वर्गों में सब प्रकार के स्टरों में समाज के सारे समाज के देश के भूगोल में चप्पे चप्पे में हम सब को प्रेना देने वाले जिवन कैसा होना चाहिए इसकी शिक्षा देने वाले उदारन है हमको वहां वहां पता है लेकिन उनका किया हुआ 1947 के बाद थोड़ा थोड़ा बाहर आने में फलित होने में इतना समय क्यों लग रहा है उन्होंने अपना काम किया लेकिन हम तयार नहीं है बहुत अच्छा बीज डाला है बहुत अच्छा खात दिया है बहुत अच्छा पानी डाला है लेकिन जमीन को पहले तयार नहीं किया तो फिर खेती कैसे होगी यह सब करनी के पहले जमिन को तयार करना पड़ता है ऐसे यह सब हुआ है हमारे यह लेकिन हम लोग तयार नहीं हुए हम लोगों को तयार करने का प्रयास चला है मि उस प्रयास में एक प्रयास संग का विए इसलिए संग करता है कि संग केता है समाज gemacht को संग कर समाज अपने पंद से एक दूसरे का विचार करें समाज अपने हांकार को वेक्तिक हांकार को सामुए का को भूल जाए पूरा समाज हम एक राष्ट्र पुरुश है इस भावना से अपने राष्ट्रिय लक्ष को सामने रखकर दुनिया के जीवन में योगदान करने वाला समाज बने क्षमता अरेक की अलेग होगी बुद्धी अरेक की कम जादा होगी साधन अरेक के कम जादा होगी लेकिन सब लोग एक बात पर एकमत है कि जो भी है मेरे पास जितना है वो सब के लिए है जो मेरे पास है उसके लेकर मैं सब की सेवा करूंगा जरूर नहीं एकदम अखिल भारत में किर्थी संपन्नों पूरुशम हो जाए हम अगर पाच परिवारों में बदल ला सकते हैं उतनी अपनी ताकत है तो उतना करूंगा जो भी है रोज सुर्य भगवान प्रकाश देते हैं एक बार उनकी इच्छा हुई उन्हों देखा भारत में आके अर्ण लिव मिलती है कैजूल लिव मिलती है और लिव लेने में ज्यादा रहते लोग काम करने के बजाए उनको लगा मैं युगो युगों से कर रहा हूं तो उन्होंने बुलाया साब प्रकाश देने वाली वस्तों को कि देखो बैए मैं अब थक्या हूं जरा साथ दिन आराम करता हूं आप लोग काम समालो चार्ज किसको देना बताओ सारी दुनिया में प्रकाश देना इनियमित आधे में 12 गंटा आधे में 12 गंटा तो उसके बात तो एकदम चंद्र ही दिखता है तो चंद्र ने का कि महाराज मैं तयार तो हूँ लेकिन क्या मैं प्रकाश आप से लेकर देता हूं आप छुट्टी पर जाएंगे तो मैं क्या करूंगा ही जो एसे थे बल्प ते एक ट्यूब लाइट थे सबूर्यव उनमें चांब वहलों है अमारा प्रकाश लेकिन हम सारी दुनिया को तो हों कर सकते ति एक छोटा सा दिराता हूं सूर्द भगवान का क्या तुम क्या महाराज में क्या कर सकता हूं मैं नई जानता फूरी दुनिया को मैं प्रकाश दे सकता हूं गैं लेकिन एक वच्छन में आपको देता हूं मेरी तेल और बाती जब तक साबूत है तब तक मैं जलता रहूंगा सारी दुनिया में प्रकाश देने के लिए प्रत्यक दिये का ये संकल्प चाहिए सुरज जैसा तिजस्वी होना आवश्रक नहीं है ये संकल्प चाहिए और दिया तो उत्तम दिया वो होता है जिसको बाहर से किसी बात क्या जो अपने कहां अभी पूर्ण अपने भाषन में उनका कहना यही था कि ये चाहिए ये नहीं है वो नहीं है छोड़ दो क्योंकि उस उत्तम दीप के बारे में ये कहते है कि अपेक्षंते नचसनेहम सनेह यानि किसी का प्रेम वह वाही वगरे नहीं चाहिए रेकागनीशन नहीं चाहिए मंक पर भुलाया इसलिए आ गए लेकिन मंक नहीं चाहिए आरद्वास जी को बुला यह तो यहां है लेकिन मन्चप्र नहीं आये वहां बेठे प्रमुकतिति होने के बाद उनका अनाम मुझे पहला लेना पड़ता है क्योंकि अपर मुगतिति फिर वहां बैठे हो अपेक संटे नचा स्नेह मां स्नेह का दूसरा आरफ होता है तेल यह उसको सनेह नहाँ चयाए,的话 कोई श्रक्निछन नहीं चयाए, ना पात्रंप, कोई स्टेटर्स भी नहीं चयाए, या कोई बरतन भी नहीं चयाए, ना दशानतरम. बार-बार वो बाती को आगे करना पड़ता है इस जरुरत नहीं वो एक बार लगया काम में लगया फिर कोई उसको उसको उत्सा दे न दे उसके अंदर ये उत्सा है अपेक्षंते न चस्नेहं न पातरम न दशानतरम सदा लो कहिते युकताहाा। बिना इसके वो सदा लो कहतमे रत रहता है रत्न दीपाई व divorce माहा। रत्न दीपैसा होता है। वो अतना प्रकाश मान है स्वयम का आज आ रखेंगे वहाँ वो प्रकाश देगा वो उसका स्वभाव है उसका धर्म है उसको न तेल चाहिए न भाती चाहिए न पात्र चाहिए समाज में स्वभावत हा इस प्रकार अपने पन के आधार पर अपनों के लिए जीने वाले लोग जितने ज़्यादा उतना वो समाज अधिक संगति अधिक स्वस्थ अधिक धर्म से चलने वाला समाज होता है और ऐसे समाज के सरकार, नेता, नारा, निती, पार्टी, संगतन, संस्था है सब कुछ अपना काम ठीक करके समाज का वैभो बढ़ाना और अपना समाज सारे दुनिया को अपना मानता है इसलिए साथ-साथ पूरी मानवता का वैभो बढ़ाने वाला होता है इसलिए सब के सामनी ये आना चाहिए जो मैंने मैं कहता हूं हमेशा जो उस बड़े आदमी को मैंने बताया हूं मैं हमेशा कहता हूं कि अपने समाज में जितना खराब चलता है ऐसा लगता है उससे 40 गुना ज़्यादा अच्छा हो रहा है वो प्रसिद्धी के प्रकाश में नहीं आता इसलिए मलूम नहीं लेकिन ये है और इसलिए निराश नहीं होना अच्छा ही की राह नहीं छोड़ना उस पर डटके चलना क्योंकि अच्छा ही होने वाला है ये विश्वास समाज में जगना चाहिए इसलिए आप लोगों का काम दुनिया के सामने आना चाहिए आपके प्रसिद्धी के लिए नहीं आपको प्रसिद्धी नहीं चाहिए लोगों के हित के लिए लोगों को पता चलना चाहिए हमारे जैसे लोग है कुछ तो हमसे भी साधनों के मामले में शक्ति के मामले में अशक्त है फिर भी वो कहते वो स्वयम अभावगरस्ता है अभावगरस्तों की सेवा कर रहे हैं यहां भी आपको अधरन मिले एक जंगल में रहने वाला लड़का था चात्रावास में आया हमारे वो अपने जंगल के अंदर वाले देहाच से नोकरी चौथी भी पास नहीं था अपना अपना अस्ताक्ष कर सकता था नोकरी के लिए आया उसको रहने को कहा जगा ब्लॉक का स्थान था तो वहां अपना चात्रावाज चलता था बनुवासी लोगोंगे उसमें थे त्बिट एक लिए उसमें रहा तीन दिन किसी की पैचान से आया तीन दिन गुमा अब ऐसे वेक्तियं को कहां से न चाटरवास है तो मैं भोजन बना सकता हूं पानी भर सकता हूं सफाई कर सकता हूं कि हमारे चातरवास ने प्रमुख ने कहा कि भाईया तुमको वेतन तो हम बहुत नहीं दे सकते हम स्वें लोगों की दया पर अपना प्रकलप चलाते हैं तो हम तुमको जदा-जदा 30 रुप में वो जंगल के अंदर क्या है रोज का भात मिल गया और वो पेड़ पौदे और घास से छपर सजा लिया तो उनका काम हो गया जरूरत बहुत कम है इसलिए तीस रुपया चलेगा आप ऐसा करो चार मेने का एक साथ दे दो तो मैं घर बेजता रहूं ठीक है उसकी जरूरत देखे चार मेने के बाद वो उसको पैसा दिया एक तो उसने वापस कर दिया चार मेने पहली बताया तो तुमको जादा नहीं दे सकते तुम गुसा हो गया चोड़ना है तुमको चोड़ो यह एक सो भी सुर्पया ले लो तुम आं काम किया है तुम ले तो क्या करोगे कहा जाओगे जाने वाला नियों मैं यही काम करूंगा सारा पैसा नहीं लूँगा क्यों नहीं लेंगे भी नहीं वो एक आपके आये थे क्या कहते आप उनको विभाग प्रचारक वो आये थे आपके मैंने उनको पूछा आपका नाम क्या है आप क्या करते भी क्या बतानेए उसको तो आखडों में बताना पड़ता तो अफ्रचारक में बताया कि मैं बाविस वी पड़ाँ तो बीकामे ल데 Economics first scar तो फिर आपको कितने पैसा मिलता है इसका तुले पैसा नहीं मिलताल व कया दो आपका कैसे चलता है difference तो मेरा गर नहीं है मै ने विवा भुर किया नहीं मेर परे नहीं नहीं के परिवार बीवार थो चेला थे मोगे तुल सा कर माखना था के लिए आपने घ्रभ chambers आपने सब लोग है उनके लिए करना है तो मेरे मन में आया कि यह बहुत पढ़े लिके होंगे इसलिए समझ के करते होंगे हम अनपढ़ है तो क्या हुआ हम ऐसा नहीं कर सकते हैं और पंदरा साल वो बिना पैसे लिए यह सब काम करता रहा अनत में उसकी भविश्य की सोचकर उसको ड्राइविंग अगरे सिखा कर हमने ही उसको कहा कि तुम बैया विवाव अगरे करो कमाओ खाओ और यह काम भी करो बचे हुए समय में इसलिए उसने यह सब किया अभी भी है अब उसके लड़के भी इस परकार सारवजनी कारे में अपना समय देने वाले हो गए पर रहे हो लेकिन अबी से उनका ये सब चलता है तो चाहिए सेवा करने के लिए एक अंतक करण चाहिए जिसमें अपनत्तवा है बाकी कुछ नहीं चाहिए सोर्य होने के आवश्यक्ता नहीं आप अले मिठी के एध दीब हो लेकिन आप भी अपना काम कर सकते हो यह समाज में संदेश जाना चाहिए इसलिए इस मंच के माध्यम से ऐसे लोगों को सामने लाना ताकि आपके जैसे सेवा करने वाले समाज में और खड़े हो और आपका भी उत्सा बढ़े आप दुगने जोर से सेवा में लग जाए और जैसा मैंने कहा कि यह करेंगे तो संदेश का काम बढ़ेगा यह अपने आप होगा उसके लिए काम नहीं वैसा इस मंच पर आप आप एक दूसरी से परिच्य हो गया तो आप मिलकर काम करेंगे तो एक दूसरी को मदद भी होगी और एसी सेवा भी बढ़ेगी यह होगा उसके लिए नहीं आना लेकिन यह होने वाला है जो आपको लगा कि अब यहां आएंगे तो किसी किसी ने कहा भी कि हमारी काम में मदद हो करने वाले इकठा आते हैं तो एक दूसरे को मदद करेंगे ही नहीं करेंगे तो मतलब क्या है उनको बुलाने वाला संगे जैसा अगर संगटन है तो वो तो कुछ न कुछ हाथ लगाए जितनी ताकद है जहां उतनी वहां हाथ लगाई गई यह नहीं करेगा तो बुलाने म ही गड़बढ़ है भाव में गड़बढ़ है कुछ इसलिए ये सारी बाते होगी लेकिन ये अपेक्षा नहीं है उद्देश अपना क्या है समाज हुए ये पता चले कि हम सब लोग कर सकते हैं इसलिए निराश होने के आवस्टा नहीं सब गड़बढ़ हो रहा है सब गड़ परिसिती बदल सकती है. बगुइत गिता में कहा है? करे हैं समाझ की दरना करने का काम करें समाझ की उन्नती का काम करें चोटा मोटा भी करेंगे तो बड़े बड़े डर के विशे दूर हो जाते है. तो अपने जगह पर आप ये सब करते रहें और समाज के लोगों को भी पता चले कि हम भी कर सकते हैं, इसलिए आज का जो कारिक्रम हुआ है, मैं देख रहा हूं कि अत्यनत यशस भी है, और उस यश की भावी प्रयासों में भी मैं आप सब को शुभकामना देता हूँ, आप सब लोग मिलते रहें, सहयोग करते रहें, औ और ऐसे लोगों की समाज में संख्या बढ़ाते रहें, ये एक शुभकामना आपको देता हुआ, और फिर एक बार आप सब लोगों का हार्दिक अभिनंदन करते हुए, कृततनिता पूर्वक आपको वंदन करते हुए, मेरी चार शब्द में समापत करते हूँ.